दोस्तों यदि आपकी मुर्गिया जो है चॉकलेटी बीट कर रही है जैसा कि आप वीडियो पे देख पा रहे हैं इसे जो है लूस डॉप कहते हैं और मुर्गियों में लूस डॉप होने से मुर्गिया जो है चॉकलेटी बीट करती है पीले कलर की चॉकलेटी बीट करती है तो इसे ठीक करने के लिए आपको यहाँ मेडिसीन इस्तेमाल करना है जिससे आपकी मुर्गियां एक दिन में ठीक हो जाएगी तो दोस्तो इस पर कम्प्रीट जानकारी पाने के लिए आप हमारी वीडियो पर अंततक बने रही हैं तो नमस्कार दोस्तों मैं हूं हिमलेज देवांगाज 36 गड़ के धमतरी जिले से और श्वागत है आप सब का आज के एक नए वीडियो पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर हम मुर्गियों में होने वाले लूज डॉप पर कम्प्रिट बात करने वाले हैं मुर्गियों में लूज डॉप होने के क्या कारण होते हैं और यदि मुर्गियां लूज डॉप कर रही है चॉकलेटी बीट कर रही है तो उसका ट्रीटमेंट हम कैसे करेंगे तो सबसे पहले बात करते हैं कि मुर्गियों में loose drop होने के क्या क्या कारण हो सकते हैं तो मुर्गियों में loose drop होने के सबसे बड़े कारण होते हैं उसका digestive system सही नहीं होना और दूसरा कारण होता है कि जब हम मुर्गियों का feed change करते हैं तो उस इस्तिते में मुर्गिया lose drop करने लगती है तो दोस्तों जैसा ही हमें पता चलता है कि हमारी मुर्गिया lose drop कर रही है lose drop होने के कारण मुर्गिया पीली चॉकलेटी कलर की beat करती है या काली चॉकलेटी कलर की बीट करती है जैसा कि आप वीडियो पे देख पा रहा है तो इस प्रकार की बीट करने से आपको समझ जाना है कि मुर्गिया को जो है लुजड आप हुआ है और इसके treatment में हमें यहां medicine चलाना है जैसा कि आप वीडियो पे देख पा रहा है यहां metrozil 400 mg tablet है जो की 15 tablet आता है और इसकी cost जो है तेवी सुपर में मिल जाता है यहां काफी economical medicine है इसका cost हमें काफी कम पड़ता है इसमें अगर बात करें इसकी content के तो इसमें normatresil 400 mg combination मिला हुआ है तो दोस्तो यहां medicine जो है आपके आसपास के कोई भी medical में आसानी से मिल जाएगी अब इसकी dose की बात करें तो एक tablet हमें 40 kg body weight पर देना है आपको जो है आपकी मुर्गियों का weight calculation कर लेना है और उसके हिसाब से आपको पीने के पानी में लगातार दो दिन तक दे देना है वैसे जहां medicine देने से एक दिन में आपकी मुर्गियों में जो loose drop की problem आ रही है वो ठीक हो जाएगी परन्तु दो दिन तक इस medicine को आपको चलाना है और तिसरा दिन हमें जो है liver tonic देना है जैसा कि आप देख पा रहा है या proton की liver tonic है आप कोई भी company की liver tonic इस्तेमाल कर सकते हैं और इसका dose रहेगा एक लिटर पानी में हमें एक ml liver tonic मुर्गियों को पीने के पानी में दे देना है तो दो दिन हमें जो है नॉर्मेटोजिल टेबलेट चलाना है और तीसरा दिन हमें जो है proton tonic चलाना है liver tonic चलाना है जिससे जो है आपकी मुर्गी पूरी तरह से ठीक हो जाएगे तो दोस्तों ये था loose drop पर एक छोटी सी जानकारी और इसी तरह से अन्य नई नई जानकारी पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे ताकि भुष समय आने वाली मुर्गी पलन से सम्मंदित जानकारी मुर्गी में होने वाली विमारी से सम्मंदित जानकारी आपको मिलती रहे